कहानी के शुरू में एक लड़का अपनी स्पेसशिप के अंदर कुछ प्लांट्स को उगा रहा है। अचानक उसके स्पेसशिप के सामने एक मेट्रॉइड आ जाता है, जिससे टकरा कर उसका स्पेसशिप क्रैश होता है ऐसे छोटे से प्लेनेट पे जो हर तरह से बंजर था। ना ऑक्सीजन, ना पानी, उसका यहाँ जीना मुश्किल ही नहीं, ना मुमकिन था। वो अर्थ से कांटेक्ट करने की कोशिश करता है, पर यहाँ उसकी डिवाइसेस चलना बंद हो गई हैं। उसका वापस जाने का अब हर रास्ता बंद। दुख और गुस्सा उसे समझ नहीं आती कि वो क्या करे। वो अपने पाँव में पड़े पत्थर को जब ठोकर यानी किक मारता है तो कुछ ही सेकंड बाद वो पत्थर वापस आकर उसे ही लगा था। उसे जब कुछ समझ नहीं आती तो वो दोबारा यही काम करता है और पत्थर दोबारा उस तक आ जाता है। इससे उसने अंदाजा कर लिया था कि ये प्लेनेट बहुत ज्यादा छोटा है जिस पर अब वो फंस चुका है। उसे यहाँ रहना भी था और खाना भी, इसीलिए उसने एक कोशिश शुरू की थी यहाँ पर प्लांट्स लगाने की, पर इस जगह के माहौल की वजह से प्लांट्स मुरझा जाते हैं। उसकी अब रही सही उम्मीद भी खत्म हो गई थी। अब तो बस वो मरने का ही इंतजार कर रहा था। जिस वक्त पिंक कलर की एक और स्पेसशिप उसी प्लेनेट पर आकर क्रैश होती है। ये शायद कोई एलियन शिप थी। लड़का जब उसे चेक करने के लिए जाता है तो उसमें कोई नहीं था। यहाँ किसी के पाँव के निशान नजर आ रहे थे। तभी उसके पाँव से आकर कुछ टकराता है। ये उसके प्लांट का ग्लास था। वो अभी कुछ जान नहीं पाया था कि सामने उसे बहुत बड़ा दरख्त दिखाई दे रहा है अब, जो उसके देखते ही देखते और भी बड़ा हो गया। भागकर जब वो उस दरख्त के पास जाता है तो यहाँ पर पिंक कलर की और पिंक बालों वाली एलियन उसे नजर आती है, जिसने इस लड़के के लगाए हुए प्लांट को अपनी पावर से कुछ ही मिनट में एक दरख्त बना दिया था। उसे देखकर अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। एक खूबसूरत इंसानों से दिखने वाली एलियन जिसका सिर्फ कलर पिंक था। आज से पहले उसने इतना मासूम किसी को नहीं देखा था। वो दोनों एक दूसरे को देखकर शर्माते हैं और एलियन इस लड़के को छोड़कर लड़की की स्पेसशिप में जाकर वहाँ से प्लांट्स बाहर लाने लगी है। बिना इस लड़के से पूछे इस एलियन ने उस लड़के की स्पेसशिप से बहुत से प्लांट्स लाकर जगह जगह लगा दिए हैं और अब वो लड़की को भी अपनी मदद का इशारा कर रही है। लड़का जब उसे प्लांट्स पकड़ा रहा था तो गलती से उस एलियन ने लड़के का हाथ पकड़ लिया। इस सबसे ये लड़का शर्मा कर Blush करता है। एलियन उसे गौर से देखती रह जाती है। जिस वक्त उसके हेलमेट में भाप बनने लग गई थी, इसका मतलब था कि उसकी ऑक्सीजन खत्म हो गई है और अब वो मर जाएगा। ये एलियन उसका हेलमेट उतार देती है। अब तो उसे सांस लेने में भी मुश्किल आ रही है, पर एलियन ने एक जादू से यहाँ का सारा माहौल बदल दिया है। अब इस प्लेनेट का माहौल बिल्कुल अर्थ की तरह हो गया है, जिसमें वो लड़का आसानी से सांस ले सकता है। यही नहीं, इस एलियन ने लड़की के सारे प्लांट्स भी अपनी ताकत से बड़े कर दिए थे। एक बंजर प्लेनेट से एक बहुत खूबसूरत दुनिया बन गई थी ये जगह। कुछ अरसा गुजरता है तो हम देखते हैं कि उनके लगाए दरख्त अब फल भी देने लगे हैं। वो लड़का सबसे पहला मैंगो लेकर उस एलियन के पास जाता है। वो चाहता था कि ये आम सबसे पहले एलियन चखे। पता चलता है कि इस अरसे में दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन गए थे। अब ये लोग साथ रहने का डिसाइड करते हुए अपनी अपनी स्पेसशिप को जोड़कर एक घर बना लेते हैं और कुछ ही अरसे में उनके यहाँ एक बेटी भी हो जाती है जो देखने में इंसान जैसी थी, पर उसके बाल एलियन जैसे पिंक थे। उनकी फैमिली तब कंप्लीट होती है जब उनके घर एक और बेटी हुई थी। लड़का बहुत ही ज्यादा खुश था कि उसे अर्थ से इतनी दूर भी इतनी परफेक्ट लाइफ और इतनी परफेक्ट फैमिली मिली। वो अपनी फैमिली के साथ बहुत एंजॉय किया करता था। वो लोग अपने मैंगो ट्री से मैंगो लेकर खाते हैं जो सभी को बहुत पसंद थे। ऐसे ही जिंदगी के पल और साल गुजरते रहे। उनकी खुशगवार जिंदगी में टेंशन तब आती है जब लड़का देखता है कि उसकी एलियन वाइफ की पिंक बॉडी कलरलेस होना शुरू हो गई है, यानी उसकी बॉडी का कलर अब ग्रे हो रहा है। दोनों ही जानते थे कि ये उसकी जिंदगी का एंड होने वाला है। वो अपनी बेटियों पे इसका असर नहीं पड़ने देते, पर सबसे ज्यादा दुखी ये लड़का था। उसकी फैमिली खत्म हो रही थी, उसका पार्टनर जा रहा था। जैसे जैसे ये एलियन बूढ़ी, कमजोर और बीमार हो रही थी, उसकी पिंक बॉडी का कलर भी खत्म होने के साथ साथ उसकी जादुई पावर्स भी खत्म हो रही थी, जिससे उसने इस प्लेनेट को अर्थ का रूप दिया हुआ था। ये प्लेनेट भी अब पहले की तरह बंजर होता जा रहा है। एक दिन ये लड़का देखता है कि उनका मैंगो ट्री बिल्कुल सूख गया। इसे देखते ही वो फौरन अपनी वाइफ के पास जाता है, जिसकी हालत उस दरख्त की तरह ही खराब है। देखते ही देखते वो एलियन इस लड़के के हाथ में खत्म हो गई थी। उसकी बॉडी पिंक धुएं की शक्ल में आसमान में चली गई थी। उसके जाते ही इस प्लेनेट से ऑक्सीजन भी खत्म हो गया है, जिसकी वजह से ये लड़का भी दो मिनट बाद बेहोश हो गया है। पर ये एंड नहीं था। थोड़ी ही देर बाद उसके होश आने पे वो देखता है कि उसकी बेटियों के अंदर भी एलियन पावर्स हैं, ऐसे ही जैसी उसकी वाइफ में थी, जिसकी वजह से प्लेनेट का एनवायरनमेंट दोबारा इन्होंने अर्थ जैसा बना दिया था। ये लड़का अब यहाँ पर सांस ले सकता था। वो अपने आप को अब गम से निकालता है और अपनी बेटियों के साथ एक नई लाइफ जीना शुरू कर देता है, क्योंकि ना तो जिंदगी खत्म हुई थी और ना ही जीने की वजह। अब उसकी जीने की वजह उसकी बेटियां थी। दिखाया जाता है काफी साल गुजर गए हैं, लाइफ वो लोग दोबारा मजे से जी रहे हैं। उन्हें यहाँ पर एक छोटा सा जानवर भी मिल गया है जिसका नाम वो मैंगो रखते हैं। कुछ दिन गुजरते हैं और उनके प्लेनेट पे एक और स्पेसशिप आकर क्रैश होती है, जिसे देखकर ये लड़का वैसे ही शर्मा कर Blush करता है जैसे उसने पहली मर्तबा अपनी एलियन वाइफ का हाथ पकड़ के Blush किया था। सामने कौन था, ये स्पेसशिप किसकी थी, ये मूवी इन्हीं सवालों के साथ एंड हो जाती है। लेकिन सब इतना जानते हैं कि आगे उनकी जिंदगी अच्छी ही गुजरने वाली है।